Hello friends, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे Janmashtami special mewa paag, जो श्री कृष्ण जी का प्रिय भोग है और जन्माष्टमी में बनने वाली ये बहुत ही खास मिठाई है। खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है और बनाने में भी एकदम इजी है। आप मेरी रेसिपी फॉलो करके mewa paag बनाओगे तो ये एकदम सॉफ्ट और परफेक्ट बनेगा। और हाँ, आप इसे बनाकर डिब्बे में भरकर लगभग 15 से 20 दिन तक स्टोर भी कर सकते हो। तो चलिए बनाते हैं Janmashtami special mewa paag. इसे बनाने के लिए क्या-क्या चीज़ें चाहिए वो देख लेते हैं। एक कप मखाना लिया है और हाफ कप जितनी मैंने चीनी ली है। आप इसके बदले शक्कर भी ले सकते हो। दो टेबलस्पून जितना मैंने खाने वाला गोंद लिया है। वन फोर्थ कप सूखा कोपरा जो मोटा कद्दूकस करके लिया है। और ये मोटा कद्दूकस किया हुआ कोपरा आपके पास ना हो तो इसके बदले आप डेसिकेटेड कोकोनट भी ले सकते हो। दो से तीन अखरोट लिया है और दो टेबलस्पून जितनी बादाम ली है। दो टेबलस्पून काजू लिया है और दो टेबलस्पून किशमिश ली है। मेरे पास यहाँ पर मोटी किशमिश है, इसलिए मैंने एक के दो टुकड़े करके लिया है। दो टेबलस्पून जितना मैंने पिस्ता लिया है। One tablespoon watermelon seeds, one tablespoon pumpkin seeds और वन टेबलस्पून मस्कमेलन यानी कि खरबूजा के सीड्स लिए हैं। दो टेबलस्पून पॉपी सीड्स यानी कि खसखस लिया है। वन फोर्थ टी स्पून जितना इलायची का पाउडर लिया है। इन सारी चीज़ों को फ्राई करने के लिए हम लगभग दो से तीन टेबलस्पून जितना घी का यूज़ करेंगे। एक कढ़ाई में दो टेबलस्पून जितना हम घी ले लेंगे। घी थोड़ा गर्म होने के बाद इसके अंदर हम मखाना ऐड करेंगे और इसे घी के अंदर हल्का सा फ्राई कर लेंगे लो फ्लेम पर। लगभग एक से डेढ़ मिनट के अंदर मखाना फ्राई होके तैयार हो जाएंगे। इसे हमें एकदम ब्राउन तक नहीं फ्राई करना है। मखाना हमारा फ्राई हो चुके हैं, इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। मखाना को निकाल कर इसके अंदर बादाम ऐड कर देंगे और इसे भी हमें हल्का सा फ्राई कर लेना है। बादाम थोड़ी फ्राई हो जाए उसके बाद इसके अंदर ऐड कर देंगे काजू। काजू को भी इसके अंदर हल्के से फ्राई कर लेंगे और ये दोनों थोड़ा हल्का फ्राई हो जाए उसके बाद ऐड कर देंगे पिस्ता। तीनों चीज़ें अच्छे से फ्राई हो चुकी है, इसे ले लेते हैं प्लेट में। मखाना हमने निकाला था वही प्लेट में हम इसे निकाल देंगे। इसी के अंदर ऐड कर देते हैं अखरोट। इसे भी हम हल्का सा फ्राई कर लेंगे। अखरोट भी हमारे फ्राई हो चुके हैं, इसे भी हम निकाल लेंगे। और अब इसी के अंदर ऐड कर देते हैं तीनों प्रकार के सीड्स और इसे भी हम हल्का सा फ्राई कर लेंगे। और किशमिश को भी इसी के अंदर ऐड कर देना है। सभी चीज़ें एकदम जल्दी से फ्राई हो जाएगी और ये फ्राई भी हो चुकी है। चलिए इसे भी निकाल देते हैं। अब हमें फ्राई करना है गोंद को, तो एक टेबलस्पून घी और ले लेते हैं। घी गर्म होने के बाद इस तरह से गोंद को इसके अंदर डाल देंगे। गोंद को एकदम अच्छे से फ्राई कर लेंगे।
और गे।
तो यहाँ पर गोंद भी हमारा फ्राई होके तैयार है।
चलिए इसे भी एक प्लेट में निकाल देते हैं। गोंद को मैंने एक अलग प्लेट में निकाल दिया है और अब इसी के अंदर ऐड कर देते हैं सूखा खोपरा और पॉपी सीड्स यानी कि खसखस। इसे भी घी के अंदर फ्राई कर लेते हैं और ये दोनों चीज़ें भी फ्राई होकर तैयार है। तो चलिए इसे भी प्लेट में निकाल देते हैं। फ्राई किए हुए सीड्स है, इसी के साथ हम इसे ले लेते हैं। तो यहाँ पर सारी चीज़ें फ्राई होकर तैयार है। करते हैं आगे की प्रोसेस। तो सबसे पहले ले लेते हैं फ्राई किया हुआ गोंद। इसे इस तरह से हल्के से प्रेस करते हुए हाफ क्रश कर लेना है। गोंद को मैंने हाफ क्रश कर लिया है और अब ले लेते हैं फ्राई किए हुए मखाना और ड्राई फ्रूट्स और इसे ले लेते हैं मिक्सर जार में और इसे दो से तीन बार ही पल्स मोड में घुमाकर हाफ क्रश कर लेंगे। तो यहाँ पर पल्स मोड में मैंने ड्राई फ्रूट्स को हाफ क्रश कर लिया है। आप देख सकते हैं इस तरह का हमें दरदरा पीसना है, एकदम फाइन पाउडर नहीं बनाना है। एक कढ़ाई को हीट पर रख दिया है, इसके अंदर मैंने चीनी ऐड कर दी है और जितनी चीनी ली है उससे आधा हम पानी ऐड कर देंगे और अब इसे चलाते हुए पकाना है तब तक जब तक ये शहद जैसा चिकना ना हो जाए। आप इसे इस तरह से उंगली में लेकर चेक भी कर सकते हैं और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये एक तार बनते बनते ही टूट जाता है। तो बस इतना ही गाढ़ा हमें इसका सिरप बनाना है। सिरप हमारा तैयार है और अब इसके अंदर क्रश किए हुए ड्राई फ्रूट्स ऐड कर देते हैं। साथ ही में फ्राई किए हुए सीड्स, कोपरा, खसखस और गोंद वगैरह सारी चीज़ें जो हमने फ्राई करके तैयार की थी वो ऐड कर देंगे। सभी चीज़ें एकदम अच्छे से मिक्स कर देंगे शुगर सिरप में और हल्के से चलाते हुए इसे पकाएंगे तब तक जब तक ये थोड़ा ठीक हो जाए। लगभग एक से डेढ़ मिनट के अंदर ही ये थोड़ा ठीक हो चुका है। ये पककर तैयार है और इसके अंदर इलायची का पाउडर ऐड कर देंगे। अच्छे से फिर से इसे मिक्स कर देंगे। इसे और ज़्यादा नहीं पकाएंगे, नहीं तो ये सेट होने के बाद थोड़ा ज़्यादा कड़क हो जाएगा, तो इसे खाने का मज़ा नहीं आएगा। मिश्रण हमारा तैयार है, चलिए इसे सेट कर देते हैं। स्क्वायर मोल्ड के अंदर मैंने घी लगा दिया है। इसके अंदर ये सारा मिश्रण डाल देंगे और अच्छे से इसे चम्मच की मदद से सेट कर लेंगे। एकदम पतला भी नहीं और एकदम मोटा भी नहीं, इस तरह से हमें इसे सेट करना है। हल्का सा प्रेस करते हुए मैंने इसे सेट कर लिया है। इसके ऊपर पिस्ता की स्लाइसेस डाल देंगे। फिर से एक बार इसे प्रेस कर लेंगे और इसे 10 मिनट के लिए साइड में रख देंगे ताकि ये थोड़ा ठंडा हो जाए। थोड़ा ठंडा होने के बाद इसको हमें कट कर लेना है। आप इसे मनचाही साइज में कट कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर mewa paag को कट कर लिया है। इसे फिर से हम इस तरह से ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि ये पूरी तरह से सेट हो जाए और एकदम ठंडा हो जाए। आधा घंटे के बाद mewa paag हमारा एकदम ठंडा हो चुका है और एकदम अच्छी तरह से सेट भी हो चुका है। तो चलिए इसके पीसेस हम निकाल लेते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इसका पीस एकदम अच्छी तरह से निकल कर आया है।
इसे ले लेते हैं एक प्लेट में। इसी तरह हम दूसरे पीसेस भी निकाल लेंगे। तो फ्रेंड्स, आपने देखा कि ये mewa paag बनाना बहुत ही इजी है और बहुत ही टेस्टी भी लगता है। सभी को ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। तो फ्रेंड्स, आप भी बनाएं इस janmashtami कान्हा जी का प्रिय भोग mewa paag. और हाँ, आप इसे janmashtami के अलावा और कोई भी त्योहारों पर भी बना सकते हैं और कोई भी त्योहार ना हो तो भी इसे बनाकर आप एंजॉय कर सकते हो। इसी तरह हमारी ट्रेडिशनल या तो इनोवेटिव रेसिपीज देखने के लिए कीप वॉचिंग Mamta's Kitchen.